दिली में एक बार फिर भूकंब का जटका महसूस किया गया है रिक्टर स्केल पर भूकंब की तीवरता 2.1 रही फिलाल किसी जानमाल के नुकसान की खबर नहीं है इससे पहले 5 जुन को जारगन के जमशेदपुर में भूकंब के जटके महसूस किये गये थे जिसकी तीवरता 4.1 थी बीते कुछ दिनों में दिली एंसियार में कई बार भूकंब के जटके महसूस किये गये थे चली बताते हैं आपको दिली NCR में कब कम महसूस किये गए भूकंप के जटके आठ जून 2020 दिली में कम तीवरता वाले भूकंप के जटके महसूस किये गए रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीवरता 2.1 रही 3 जून 2020 नुएडा में भूकम के जटके महसूस किये गये है रिक्टर स्केल पर भूकम की तीवरिता 3.02 मापी गई थी रात 10 बचकर 42 मिनट पर जटके महसूस किये गये थे भूकम का केंद्र दक्षण पूर्व नुएडा में था 29 माई 2020 की बात की जाए तो दिल्ली और इसे सटे कई लाकों में भूकम के जटके महसूस किये गये रिक्टर स्केल पर भूकम की तीवरिता 4.06 मापी गई 28 माई 2020 की बात की जाए तो 29 माई के एक दिन पहले भी दिल्ली में भूकम पाया था इसकी तीवरता 2.5 थी यानि 24 गंटे के अंदर दो बार भूकम के जट के महसूस किये गया थि 15 मई 2020 की बात की जाए तो 15 मई को दिल्ले में भूकम के जट का महसूस किया गया था हाला कि Richter Scale पर Bukam की तीवरता केवल 2.2 थी 10 मई 2020 की बात की जाए तो 10 मई को दो पहर में करीब 1.45 मिनट पर Bukam के जटके महसूस किये गये थे Richter पेमाने पर इसकी तीवरता 3.5 थी 13 April 2020 की बात की जाए तो 13 April को आए Bukam की तीवरता Richter Scale पर 2.7 थी Bukam का केंद्र दिली ही था 12 April 2020 की बात की जाए तो Richter Scale पर Bukam की तीवरता 3.5 मापी गई कुरुना वारत से निपटने के लिए देश में लॉकडाउन था इसके बीच दिली नोडा गाजयवाद में Bukam के जटके महसूस किये गए 20 December 2019 की अगर बात की जाए तो शाम पाँच बचकर नौ मिनिट पर दिली अंसियार में Bukam के जटके महसूस किये गए थे Bukam की तीवरता 6.8 मापी गई इस Bukam का केंद्र अफगानिस्तान की काबुल में उत्तरपूर्वों में था 19 November 2019 की बात की जाए तो दिली यूपी समय तो तब भारत की कुछ हिस्सों में Bukam के जटके महसूस किये गए थे Bukam का केंद्र बिंदू भारत नेपाल था रिक्टर स्केल पर Bukam की तीवरताब 5 मापी गई SPN 9 Newsroom से शुरूतिक रिपोर्ट